जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं लक्ष्मी फिल्म के अभी तक के 24 दिनों के ओटीटी कलेक्शन के बारे में। साथ ही साथ दोस्तों हम बात करेंगे Suraj pe Mangal Bhari फिल्म के अभी तक के 19 दिनों के ओटीटी कलेक्शन के बारे में। और दोस्तों हम आपको बताएंगे आश्रम वेब सीरीज़ के 20 दिनों के ओटीटी कलेक्शन के बारे में। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक हम पहुँचा पाएँ शुद्ध हिंदी में सबसे पहले। चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं हमारी न्यूज़ की तरफ। वेल फ्रेंड, अगर हम बात करें फिल्म लक्ष्मी की तो दोस्तों ये एक कॉमेडियन हॉरर थ्रिलर फिल्म है जिसके अंदर आपको akshay kumar सर और कियारा आडवाणी काम करते हुए नजर आएंगे। दोस्तों फिल्म का रिव्यू मिक्स टू पॉजिटिव निकल के आया है, जिसको ऑडियंस ने पसंद भी करा है और नापसंद भी करा है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं फिल्म के बजट और कलेक्शन की तरफ। तो दोस्तों फिल्म का बजट बताया जा रहा है महज साठ करोड़ रुपए और इसी के साथ में फिल्म ने अभी तक अपने 24 दिनों में 90 करोड़ पिचासी लाख रुपए तक का कारोबार करा है, जो कि अपने आप में काबिल तारीफ़ है, जो कि ओटीटी प्लेटफॉर्म पे एक काफ़ी बड़ी बात है। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें साथ ही साथ Suraj pe Mangal Bhari फिल्म की, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये फिल्म एक कॉमेडियन फिल्म है जिसके अंदर आपको दिलजीत दोसांझ जैसे और मनोज बाजपेयी जैसे बेहतरीन एक्टर काम करते हुए नजर आ जाएंगे। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस फिल्म का बजट महज 25 करोड़ रुपए है और इसी के साथ में इस फिल्म का नेट कलेक्शन हो चुका है 3 करोड़ 15 लाख रुपए। वहीं पर इस फिल्म ने ओवरसीज से कमा लिए हैं 75 लाख रुपए। और दोस्तों इस फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है 3 करोड़ पैंसठ लाख रुपए। तो दोस्तों जहां पर फिल्म का बजट है 25 करोड़ रुपए और फिल्म ने अभी तक 3 करोड़ का ही आंकड़ा पार करा, यानी दोस्तों फिल्म ऑल टाइम फ्लॉप साबित हो चुकी है। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म आश्रम की, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये एक वेब सीरीज़ है जिसके अंदर आपको bobby deol जैसे बेहतरीन एक्टर काम करते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों bobby deol को इस फिल्म के अंदर बाबा निराला के अवतार के अंदर ढाला गया है और ऑडियंस को ये अवतार काफ़ी पसंद आया है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आश्रम वेब सीरीज़ की काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ करी गई और इसी के साथ में इस फिल्म को हम सबके बीच में 4.5 के हाफ रेटिंग दी गई। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं इसके कलेक्शन की तरफ। तो दोस्तों इस वेब सीरीज़ ने अपना ओटीटी कलेक्शन कर लिया है अभी तक का 105 करोड़ इक्यावन लाख रुपए का। अब दोस्तों देखना यह है कि हम सबके बीच में इन तीनों ने कितनी तगड़ी ओपनिंग मारी है। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इन सभी के अपडेट जानने के लिए आपके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।